हरियाणा में शीतलहर से ठंड का प्रकोप दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। इसके साथ ही घना कोहरा लोगों को सता रहा है। मौसम विभाग ने हरियाणा के इक्कीस जिलों में कोल्डे और धुंध का अलर्ट जारी किया है। वहीं हरियाणा के पाँच जिलों का तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे पहुँच गया है। सुबह और शाम के समय धुंध से प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों में विजिबिलिटी 10 मीटर तक पहुँच गई है। ऐसे में मौसम विभाग की माने तो आज यानी 8 जनवरी से प्रदेश में एक नया पश्चिमी विक्षोभ एक्टिव होगा, जिससे उत्तरी राजस्थान और दक्षिणी पंजाब में दबाव का क्षेत्र बन सकता है। इससे अरब सागर में भी नमी आने की संभावना है। तो वहीं इस पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव प्रदेश के दक्षिणी और पश्चिमी क्षेत्रों में अधिक देखने को मिलेगा। इसके साथ ही पश्चिमी विक्षोभ के एक्टिव होने से बूंदाबांदी के साथ साथ एक दो जगह पर ओले गिरने की भी संभावना है। वहीं ऐसे में फ़िलहाल 8 जनवरी तक मौसम शुष्क रहने की संभावना जताई जा रही है, लेकिन 8 जनवरी की रात को मौसम में बदलाव आएगा, जिससे बारिश आने की संभावना बन रही है। वहीं मौसम विभाग ने हरियाणा में बारिश के अलर्ट के साथ साथ धीमी गति से उत्तर पश्चिमी शीतलहर चलने की भी संभावना जताई है, जिससे हरियाणा के दिन के तापमान में हल्की बढ़ोतरी देखी जा सकेगी, तो रात के तापमान में गिरावट आने की संभावना है। इसके साथ ही अधिकतर क्षेत्रों में घनी धुंध छाए रहने की भी संभावना जताई जा रही है। वहीं पश्चिमी विक्षोभ का असर खत्म होने के बाद प्रदेश के उत्तर में चलने वाली शीतलहर से 11 जनवरी से फिर लोगों को कड़ाके की ठंड का सामना करना पड़ेगा। ऐसे में शनिवार को प्रदेश के अधिकतम तापमान में मामूली बढ़ोतरी देखी गई थी। तो वहीं आपको बता दें कि शनिवार के बाद रविवार और आज सोमवार को भी ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि जो तापमान है उसमें अधिक बढ़ोतरी हो सकती है। तो वहीं न्यूनतम तापमान की बात की जाए तो ये भी चार दशमलव सात डिग्री सेल्सियस के नीचे चला गया है। तो अभी के लिए केवल इतना ही। देश और दुनिया की ऐसी तमाम जानकारी और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ India News Haryana पर। नमस्कार।